हेलो स्ट्वेंट एक बाद फिर से आपका स्वागत है आपके और हमारे चैनल साइंस हिदी क्लासिस में अभी तक विटा जो भी मैंने लास्ट वीडियो में आपको जो भी कंटेंट दिया था प्रिकास के बारे मताया था हम लोग श्चार्ट करते हैं प्रिकास का परावर्तन क्या है परावर्तन दरपड में होता है दरपड के बारे में पढ़ेंगे हम दरपड कितने प्रिकार के होते हैं यह सब को जाजम परणने वाले हैं, हम बात करते हैं, प्रकास का पराबठा, reflection of light प्रिकास का परावर्त reflection of light क्या होती है परावर्तन का मतलब क्यों है वापस आड़ा क्यानी जहां से प्रिकास गया है वही वापस आ जाए उसकी side change हो जाएजी लेकिन जिस مाध्यम से गया है उसी माध्यम है मतलब कहने का है प्रिकास के परावर्तन के लिए सिर्फ एक माध्यम की आवशिक्ता होगा जिस माध्यम से गया है वापस उसी माध्यम जाएगा तो उसकी डेपीरियसंदी बात करें उसमें बताते हैं जब कोई प्रिकास की करण किसी माध्यम से किसी चिकनी अपार दरसी इस सम्कूर गटना गुल ते परकास का परादा जैसे मान लिए यह, यह कोई सत्य है और इधर मैंने यह कल़ाई कर दी या रेड़ अक्सार लगा दिया है क्योंकि उपर जो है ना इधर मैंने यहां माना है बायू यह मादने उपर क्या है बायू पर इधर जब यहां बायू है तो यहां पर भी बायू है क्योंकि क्रण नीच जाएगी जब कोई प्रकास की क्रण यह देखिए प्रकास की क्रण तकरा गई आकर टकराने के बाद बायू से आई थी, बापस भी तो बायू में गई है, जब कोई प्रकास कर किसी माध्यम से आकर टकराती है, टकराने का बापस उसी माध्यम में लोट जाती है, इसी को तो बोलते हैं प्रकास का प्राव, ये जो सते है, ये चिकनी, अपार दरसी सते है, अपा इसका नाम दिया जाता है आप तित्करण बापस जाने वाली किरण परां वर्तित किरण इन नौनों के बीच में तालपनिक रेका होती है जिसों एन यानि अभी इसका नाम होता है परावरतन यानि ये हमारा आप तन कौन और ये हमारा होगया परावरतन आपित किरण परावर्त कर अबलम एक ही बिंद पर आखर incident होते हैं मिलते हैं जिसका नाम देते हैं हम लोग आपतन आपतन तो आप से कोई पूछता है प्रकास का परावर्तन क्या है तो प्रकास के परावर्तन में बताते हैं जब कोई प्रकास के रड़ किसी एक माध्यम से किसी चिकनी अपार डर्सी सते पर चकराती है तो तकराने के पस्चाद परकास किरर बापस उसी माध्यम में लोट जाती है इस किरिया या इस घटना को ही परकास का परावर्तन कहते हैं तो जब किरर आई टकराई टकराने के बाद बापस दोट गई यही किरिया क्या के लाई है प्रकास का परावर्तन आप इसमें जो भी हमें दिया गया है इसको आपने के करके देखते हैं यह जो जहां यह तीनों चीज़े टकरा रही है इसको बोलते हैं मुख्य अच्छ बिल्कुल क्लास की तरह आपको पढ़ाते हैं मैं इन सभी की आपको डेफिशन भी इनके बारे में भी बोलता हूं आप इसे नूट कर सकते हो सबसे पहले के आप लोग बात करें आप तित्करड आप तित्करड आप लोग लिख सकते हैं आप तित्करड क्या होते हैं जब कोई प्रिकास किरड माध्यम से आकर सतेय पे टकराती है इस किरड को आप तित्करड कहते हैं दूसरी परावर्तित्करड क्या है जब कोई प्रिकास किरड सतेय पर टकराने के बाद बापस माध्यम में लोट जाती है उस किरड को परावर्तित किरड कहते हैं आगे बात करतें अविलम्व अभिलम्व क्या लिखेश्में है वह काल्पनिक रेखा जो आप्तित किरड तथा परावर्तित किरड के बीच में इस्तित होती है उसे अबिलम कहते हैं इसको बोलते हैं इंसीडेंट रे यह है रिप्लेक्टिड रे इसको बोलते हैं नॉर्मल इसके बात करते हैं आपतन बिल्दों इसके बात करते हैं आपतन बिल्दों इंसीडेंट पॉइंट लिखिए इसमें आपतन बिंदु वहें बिंदु वहें बिंदु जिस पर आप्तित किरण पराबर्तित किरण और अबलब तीनों एकत्रित एकत्रित होते हैं उस बिंदु को आपतन बिंदु कहते हैं बात करें अब आपतन कोड़ एंसीडेंस एंगल या एंगल ओपिंस कोई पूँसा आपतन क्या है वहें कोड जो आपतित किरण और अबलम के बीच में बनता है आपतित किरण अबलम के बीच में बनता है उस कौन का क्या कहते हैं हम लोग आप तर कौन बात करें परावरतन कौन एंगल ओफ रिफलेक्शन एंगल या एंगल ओफ कोई पुसर परावरतन कौन क्या है वह कौन जो अबलम और परावरत करड़ के बीच में बनता है उसे कहते हैं परावरतन कौन अगर कोई पूसर मुख्य अच्छ क्या है तो वह है अच्छ जहां ये तीनों क्रड़े मिलती है उसको बोलते हैं मुख्य अच्छ आपको इसकी पीडियापी टेलीग्राम में मिलेगी जो आपकी वीडियो की टेलीग्राम से आप अच्छी से नोट्स भी बना सकते हो आप इसका इसकी स्वाल लेना चाहो ने सकते हो आगे देखते हैं परावर्तन के नियम परावर्तन के दो नियम है कौन से ही देखते हैं परावर्तन के दो नियम है पहला नियम क्या है देखो पहला नियम है आप तित्किरण कॉमा परा वर्तिकिरण तता अबलंब अभी लब तीनों एक ही बिंद पर्च्छ्ट् आकर मिलते हैं तो आप तित्किरण परावर्तिक अबलंब तीनों एक ही बिंद पर आकर मिलते हैं दूसरा है आप तन कोण की जया जया मनलब साइब आप तन कोण की जया नहीं सौरी आप तन कोण का मान आप तन कोण का मान कि सदेव परावर्तन कोण के मान के बरावर होता है आपतन कोण का मान सदेव कि जाएगी नीचे इसको मैं उपर करूँगा तो यह करका जाएगी जाएगी जितना परवर्तन होगा उतना ही परवर्ट कर नहीं होगा तभी तो एंगल आई बनावार एंगल आई इसकी जोन लीटिया इसका अब बात करते हैं परावर्तन होता किसमें है तो परावर्तन दरपड में होता है दरपड तो सभी लोग जानते होगे अब जानते होगे दरपड तो एक दम कहीं पाइटि व्यगार आव जाते होगे सबसे पहले देखते ओंकिंगा एखीस देगना ऑच्छा लगना ह happy has дев Hartman esos लगना है कहता नहीं हांट उसनिंग कैते है के लिटका स्तम नहीं हैंड्सम होना चीह च्छा देखिए अब बात करते हैं दरपड की बारे में दरपड क्या है मिरर क्या है कोई हमसे पूसा है दरपड क्या है दरपड एक बिटा काँ ची मानों जिसकी एक परत पर हम रेड उक्सारी कलय कर देते हैं दूसरी परत को परावरतक प्रेस्ट के रूब में प्रियोग में लाते हैं तो वह युक्त जो का च की होती है जिसके एक प्रेश्ट पर रेड ओक्साइड की कलई तथा दूसरे प्रेश्ट पर दूसरे प्रेश्ट को परावर्टक के रूप में प्रियोग करते हैं उसे दरपड कहते हैं दरपड दो प्रिकार के हैं एक है गोलिय दरपड और दूसरा होता है समतल दरपड तो पहले बात करें हम लोग गोलिय दरपड के गोलिय दरपड क्या है इस्फेरिकल मिरर कोई पूसरा है गोलिय दरपड क्या है इस्फेरिकल मिरर क्या है तो यानि वह है कांच जो होगा वो गोल कांच होगा और उस गोल कांच को गोलिय दरपड कहते हैं जैसे मानोग ये कोई कांच है गोल कांच है इसको मैंने अलग अलग वागों में ये तरह से काट दिया है इस तरह से ये ये राइट साइड मैंने कलही कर दिया ये राइट साइड मैं अब आप लोगों कि नोटिस हो रहा होगा ये देखो ये तो कोई हमसे पूछा है गोली दरपड क्या है तो जब गोली एक खांच को लेकर उसकी एक प्रेस्ट पर रेड़ ऑपसाडी के लई दूसरे प्रेस्ट को परावर्तक रुप में प्रियोग में लाते हैं इस प्रिकार के युप्ति बनती है उसे गोली दरपड कहते हैं बात कर कर जिसको बोलते हैं कॉन केव मंड। जैसरी गोल ये दरपड मारा बनाए है इसमें बनाया है के यह इसमें डुन बनाया है यह हमने बनाया है इस तरह से इस तरह से यह हमने रेड ऑक्साइड की कलाई कर दी है रेड ऑक्साइड की कलाई कर दी है यह जो है इसका परावर्थक प्रस्ट यह कोई करड़ आई या टकराई और टकराने बाद बापस नयां और यह इसका परावर्तक प्रस्ट कैसा है दबा दबा वा इसका जो प्रष्ट है वो कैसा है दबा हुआ परावर्तक प्रस्ट है तो कोई पूछता अपकल दरपण आप इसकी डाइग्राम के नीचे इसकी डेफिनिसे लगी है वह है दरपण जिसका परावर्तक प्रस्ट दबा हुआ होता है अर्थार जिसमें प्रिकास का परावर्तन दबे हुए अबतल दरपण कहते हैं यानि परावर्तक प्रस्ट कैसा है दबावर्त अब बात करते हैं अबतल दरपण के उपियोग देखो पहला उपियोग क्या है हमेज़ा याद रखना जब भी किसी छोटी वस्तु का बड़ा प्रत्रिम बनाना हूँ जैसे हम लोग डॉक्टर्स बगेरा के पास जाते हैं नाग, पान, गले के तो लोग देखते हैं अंदर क्या है क्या नहीं है तो पहला उप्योग है देखिए अबतल दरपड का उप्योग किसी छोटी वस्तु का बड़ा प्रत्रिम बनाने के लिए किया जाता है दूसरा लिखिए हम लोग उन्हें ये हैडलाइट्स देखिए है यानि जो गाड़ी बगए नामें जो हैडलाइट्स होती है उधर भी किसका यूज़ करते हैं अबतल दरपड लिखो दूसरा पॉइंट अबतल दरपड का प्रियोग का प्रियोग गाड़ीयों में अगर दीप आगे की हैडलाइट्स अगर दीपों के लिए किया जाता है तो ये अबतल देखो कौन केव केव माने क्या होती है मानो गुफ़ा और गुफ़ा अंदर की और होती है तो इसका परावर्ट करस्ट कहा हैं अंदर की और कहाँ पर है ये अंदर की और इसी को बोलते हैं अबतल देखो बात करते हैं इसके बाद इसी का पार्ट गोली दरपड़का नमबर दो उत्तल दरपड़का कौन वेक्स ये इसकी रेड उकसाइड परसे इसमें भी रेड आकसाइड ये इसका परावर्टक प्रस्ट है कैसा है अबरा हुआ उबरा उबराओ या नि कोई पूछता है उत्नल दर्पड वैधरपड जिसका जो प्रस्ट है ये उबरा हुआ है देखो ऊपर की ओर निकला हुआ है ना X माने क्या होता है exit समझो निकलना यानि उपर की ओर उबरा हुआ होता है उस दरपड को बोलते हैं अब लोगो उत्तल दरपड तो लिखें इसमें वह दरपड जिसका परावर्तक प्रस्ट उबरा हुआ होता है, उसे उत्तल दरपड कहते हैं। इसके भी उपयोग पीजिए। पहला उपयोग है, उत्तल दरपड द्वारा किसी बड़ी बस्तु का छोटा प्रत्मिम उसकी इमेज देखने के लिए बनाया जाता है। इसके इसके उत्तल दरपड कह उपयोग उत्तल दरपड कह उपयोग साइड मिर्ड जैसे गाड़ी बाइक बगेरा यह जो होते हैं साइड मिर्ड तो पीछे की गाड़ी देखने के लिए यह आता है। उत्तल दरपड कह उपयोग साइड मिर्ड के लिए किया जाता है। तो यह उत्तल दरपड के उपयोग थे तो गोल यह दरपड बेटा आपने समझा दो प्रकार के लिए अवतल और उत्तल के अब लोग हम बात करते हैं समतल दरपड के किसकी बात करते हैं समतल के समतल प्लेंड मिर्रर वै दरपड जिसका परावर्तक प्रस्ट कैसा हो समतल समतल परावर्तक लिखिए इसमें वह दरपड जिसका परावर्तक प्रस्ट समतल होता है उसे समतल दरपड कहते हैं देखिए अगर कहीं मैंने यहां लिखा है अवतल उतल और क्या लिखा है मैंने कोई बस्ट ले ली जैसे मान ली यह बस्ट है हमारी बस्ट की लंबाई यह 6 सेंटी मीटर तो अवतल में हमेशा याद रखना इस 6 सेंटी मीटर से कैसी बनेगी बड़ी उतल में कैसी बनेगी छोटी और समतल में कैसी बनेगी बरावर त्यानी अवतल दरपड कर बस्ट की बड़ा प्रत्रियम्द के लिए उतल का छोटी और समतल का उसके बरावर तो यह आपके दरपड़ देख तो बच्चों आपको, आपकी क्लासेस हैं बिलकुल आप जिस तरह से आप अपनी क्लास में पढ़ते होंगे आप उस तरह से आपको क्लास मिलेगी आपको पूरा PDM मिलेगा पूरा इसका सॉल्यूशन जो भी numericals होंगे सभी numericals मिलेगे तो आप चैनल को सब्सक्राइब किया हो और अधिक अधिक से इसे सेर करने की कोसिस कीजिए और इसके translations पर bell ड़ाइकन नवाईये, क्योंकि बैटा जतना जादा जादा स सेर होगा आपOkay लिए मैं ँसकी भी जिदा करने इसलिए आगी क्लास आपके लिए फिसे आएगे थैंक्यू एबिनाज डेवेटा थैंक्यू